अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel cooking with Farha. तो आज हम बनाएंगे chicken aloo, जिसको बनाना बहुत ही आसान है, थोड़ी डिफरेंट तरीके से बनाएंगे और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फिर चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा और रेसिपी एंड तक देखिए ताकि आपको सारी रेसिपी अच्छे से पता चले। तो चलिए फिर हम बनाना स्टार्ट करते हैं chicken aloo. तो जिसके लिए यहाँ पे मैं हाफ़ के जी चिकन ली हूँ और दो मीडियम साइज़ के आलू को इस टाइप से कट कर ली हूँ। थोड़े मोटे मोटे पीसेस में कट करेंगे आलू को और यहाँ पे मैं चिकन को अच्छी तरीके से धुल ली हूँ। तो यहाँ पे चिकन मैं हाफ़ के जी ली हूँ और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ा सा सॉल्ट और धनिया का पाउडर थोड़ा सा। तो आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, मसाले को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरीके से चिकन को मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ, उसके बाद चिकन को हम फ्राई करेंगे। तो पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब ये चिकन अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, फ्राई करेंगे। जिसके लिए यहाँ पे मैं कढ़ाई चढ़ा ली हूँ। कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और ऑयल डालने के बाद इसको अच्छे से पहले हीट कर लेंगे ताकि हमारा चिकन अच्छे से फ्राई हो जाए, वो भी जल्दी फ्राई हो जाए। तो जिसके लिए पहले अच्छी तरीके से ऑयल को हम हीट कर लेंगे। तो ऑयल अब हीट हो चुका है, तो अब इसमें चिकन डाल देंगे एक एक करके और चिकन को दोनों साइड से अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो हम गैस का फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे, मीडियम हाई रखेंगे तो ताकि हमारा चिकन अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। तो इसीलिए चिकन को दोनों साइड से अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक एक करके सारे चिकन रख दी हूँ और कुछ चिकन बचा हुआ है, तो पहले इन सब चिकन को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो चिकन को अच्छी तरीके से हम दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। तो चिकन अभी हमारा फ्राई हो रहा है, अच्छी तरीके से हम होने देंगे। एक तरफ से जब अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा तब इसको पलट लेंगे। तो अभी ये नहीं हुआ एक तरफ से फ्राई, तो पहले अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेते हैं, फिर इनको पलट के दूसरे साइड से भी अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। तब तक इसको इसी तरीके से फ्राई होने देंगे। तो चिकन हमारा फ्राई हो रहा है अच्छी तरीके से। तो अब चिकन है ना हमारा एक साइड से फ्राई हो चुका है। तो चिकन को अब हम पलट के और दूसरे साइड से भी इसको फ्राई कर लेंगे। तो जिसके लिए चिकन को एक एक करके हम पलट लेंगे और पलट के दूसरे साइड से भी इसको अच्छे तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से ये ज़्यादा अच्छा बनेगा, तो इसीलिए यहाँ पे मैं पहले फ्राई कर ले रही हूँ चिकन को और आलू को भी फ्राई करेंगे। तो पहले हम चिकन फ्राई कर लेते हैं। तो एक एक करके यहाँ पे सारे चिकन को पलट लेंगे और उसके बाद दूसरे साइड से भी इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं पलट ली हूँ और ये दूसरे साइड से भी अच्छी तरीके से ये फ्राई हो रहा है। तो पहले हम फ्राई कर लेंगे, उसके बाद इसको निकाल लेंगे।
तो ये देखिए चिकन अब हमारा फ्राई हो चुका है अच्छी तरीके से, ये देखिए। और अब हम इस चिकन को निकाल के अब जो बचा हुआ चिकन था वो इसमें डाल के उसको भी फ्राई कर लेंगे। तो जो बचा हुआ चिकन था वो इसमें मैं डाल दे रही हूँ। तो जो चिकन हमारा बच गया था उसको भी इसमें डाल के अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। तो अब इसमें आलू भी डाल देते हैं क्योंकि हमें आलू को भी फ्राई करना है। तो आलू भी डाल देंगे और आलू को भी अच्छी तरीके से हम चिकन के साथ फ्राई कर लेंगे, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो पहले हम चिकन को आलू के साथ फ्राई कर लेते हैं। तो दोनों साइड अलग पलट के इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा chicken aloo अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है इस टाइप से। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए इस टाइप से हमारा आलू फ्राई हो चुका है। तो अब ये निकाल लेंगे और अब फिर से कढ़ाई चढ़ाएंगे और कढ़ाई में अब हम ऑयल डालेंगे और अभी गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और ऑयल डालने के बाद ऑयल को थोड़ी देर हीट करेंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। और जैसे हमारा ऑयल हीट हो जाएगा इसमें अब हम ज़ीरा डालेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पे मैं ज़ीरा डाल दी हूँ और अब इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे मैं तीन छोटी इलायची ली हूँ, दो लौंग, एक बड़ी इलायची और छोटा टुकड़ा जायफल का। और अब उसमें डाल तो अब इसमें मैं धनिया डाल दी हूँ। तो यहाँ पे साबुत धनिया डाली हूँ मैं एक बड़े चम्मच। तो डालने के बाद इन सबको अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर और गैस का फ्लेम अब मीडियम कर देंगे ताकि ये हमारा जले ना। तो यहाँ पे मैं मीडियम कर दी हूँ और इन सबको दो मिनट तक अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे हम लहसुन। तो यहाँ पे मैं एक लहसुन ली हूँ, तो यहाँ पे मैं एक लहसुन के लिए डाल दूँगी। और इसके बाद इसमें डालेंगे तीन बड़े साइज़ के प्याज कटे हुए। तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी प्याज कटा हुआ और उसके बाद इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद पाँच मिनट तक हम प्याज को पका लेंगे ताकि हमारा प्याज सॉफ्ट हो जाए। तो इसके लिए पाँच मिनट तक इसको अच्छी तरीके से हम पका लेंगे। और अब इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्ची। तो यहाँ पे मैं दो सूखी लाल मिर्ची डाल दे रही हूँ। और अब उसके बाद डालेंगे दो टमाटर कटा हुआ। तो यहाँ पे मैं दो छोटे साइज़ का टमाटर ली हूँ जिसको इस टाइप से कट कर ली हूँ, इसमें डाल देंगे। और उसके बाद ये टमाटर को भी प्याज के साथ पका लेंगे। तो बस थोड़ी देर पाँच मिनट तक हमें पकाना है इसको। बस उसके बाद इसको निकाल के हम ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसको पीस के इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो अब पाँच मिनट हो चुका है और ये देखिए प्याज और टमाटर अच्छी तरीके से इसमें पक चुका है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे और निकाल के इसको ठंडा करके हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैं फिर से कढ़ाई चढ़ा ली हूँ जिसमें हम लोग प्याज फ्राई किए थे वही है कढ़ाई। इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल को हीट करने के बाद इसमें डालेंगे हम एक तेज़ पत्ता। तो यहाँ पे मैं तेज़ पत्ता डाल दी हूँ और उसके बाद इसमें डालेंगे जो मसाला हम लोग पीसे थे, पेस्ट तैयार किए थे, वो मसाला इसमें डालेंगे। तो मसाले को ठंडा करके तब पीसें। तो यहाँ पे मैं पीस के पेस्ट तैयार कर ली हूँ। तो अब उसको इसमें डाल देंगे। ये देखिए मसाला है तो इसमें डाल देंगे।
तो ये मसाला जो है इसमें डाल देंगे और उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे। तो इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो पहले मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरीके से, उसके बाद इसमें मसाले सब डालेंगे। तो देखिए मिक्स हो चुका है और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी डाल दी हूँ और उसके बाद डालने के बाद इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। उसके बाद इसमें अब हम लोग मसाले डालेंगे। तो अब इसमें डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर। तो लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे वन टेबल स्पून और यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर। तो यहाँ पे मैं काश्मीरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ, आप जो नॉर्मल लाल मिर्ची पाउडर था वो डाल सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे सॉल्ट, तो सॉल्ट डालेंगे टू टेस्ट। और उसके बाद डालेंगे हम हल्दी पाउडर, तो हल्दी पाउडर डालेंगे वन टेबल स्पून। तो यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल देंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे हम कुछ नहीं। उसके बाद इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मसाले को अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। बहुत अच्छे से हमें मसाला भुनना है मीडियम फ्लेम पे ही। जितना मसाला हमारा अच्छा भुनेगा उतना ही हमारी chicken aloo बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे देखिए मसाला अच्छी तरीके से भुन चुका है। देखिए इस टाइप से हमें अच्छी तरीके से मसाले को भून लेना है। तो बहुत अच्छे से हमें मसाला भुनना है। तो यहाँ पे मसाला अच्छी तरीके से भुन चुका है। तो जो हम लोग चिकन और आलू फ्राई किए थे तो उसको अब इसमें डाल देंगे। तो जो chicken aloo हमारा फ्राई था वो इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं डाल ले रही हूँ और डालने के बाद इन सबको अच्छे से मिक्स करके और पानी डालकर हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे मैं पहले चिकन डाल रही हूँ अच्छी तरीके से और अब इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं एक बार। और मिक्स करने के बाद फिर इसमें हम लोग पानी डालेंगे। तो उससे पहले पहले अच्छी तरीके से हम इन सबको मिक्स कर लेंगे और तब फिर इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर ले रही हूँ ताकि हमारा चिकन अच्छा बने। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर ली हूँ और अब इसमें हम लोग डालेंगे पानी। तो यहाँ पे दो बड़े कप पानी डालेंगे और उसके बाद पानी डालने के बाद चिकन को ढककर अच्छी तरीके से हम पका लेंगे। तो पहले यहाँ पे मैं पानी डाल दे रही हूँ, दो बड़े कप पानी डाल देंगे। चिकन हमारा उसमें डूब जाना चाहिए। तो बस इसको मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे, उसके बाद ढककर इसको पका लेंगे, मीडियम फ्लेम पर ही इसको पका लेंगे। तो आ, इसको पहले पका लेंगे। तो अब इसमें डाल देते हैं गरम मसाला।
तो गरम मसाला मैं डालना भूल गई थी, इसीलिए मैं अब डाल दे रही हूँ। तो अब इसमें डालेंगे गरम मसाला, ये पिसा हुआ गरम मसाला है वन टेबल स्पून। तो डालने के बाद फिर से अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद इन सबको ढक देंगे। मिक्स करने के बाद उसके बाद अच्छी तरीके से हम पका लेंगे जब तक हमारा चिकन पक ना जाए। देखिए हमारा चिकन अच्छी तरीके से भुन भी चुका है और ये अच्छी तरीके से हमारा चिकन बन भी चुका है। तो अगर आपको ग्रेवी वाला chicken aloo चाहिए तो आप इसमें पानी ऐड कर सकती है और दो मिनट तक इसको पानी के साथ पका लेंगे। अगर आपको भुना चिकन चाहिए तो बस अब ये रेडी है, तो बस अब इसको निकाल लेंगे। और यहाँ पे मैं निकाल ली हूँ chicken aloo. देखिए कितना अच्छा दिख रहा है और बनाना कितना आसान था, बहुत ईजिली बन के रेडी हो गया और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे chicken aloo बन के रेडी हो चुके हैं। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फ्रेंड्स में, फैमिली मेम्बर्स में वीडियो को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।